हेलो दोस्तों मैं उन्टे गाइड में आपका स्वागा थे दोस्तों अगर आप फिलिप कार्ट से कोई आडर प्लेस करें हैं और उसका पेमेंट आपने आनलाइन का दिया लेकिन आपका आडर प्लेस नहीं हुआ और आपका आडर पेंडिंग में चला गया तो ऐसे मैं आपक request करना चाहता हूँ अगर आप मैं चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए तो दोस्तों यहाँ पे मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार से आपका order pending में चला जाएगा तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यह है order details और यहाँ पे order pending में चला गया है जबकि इस order का payment हो चुका है और bank से भी इसका payment कट चुका है और यहाँ पे उपर लिखा हुआ है sorry we are unable to place your order if money was debited we will automatically initiate a refund within 4 hours तो यहाँ पे लिखा है अगर आपका पैसा कट गया है तो आटोमेटिक 4 घंटे में refund हो जाएगा यह फिर यह जो है order place हो जाएगा और यहाँ पे need help का भी आपसन है यहाँ पे मैंने क्लिक करके और जो customer support होता है उससे भी chat किया और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ payment भी कटा हुआ है और यहाँ पे transaction ID है और pair to flip card और नीचे यहाँ पे message में दे सकते हैं जो order ID है यहाँ पे नीचे दिख रही है और same वही order ID यहाँ पे भी है और यहाँ पे मैंने इसे screen shot में लिया है और रखा है तो दो दोस्तों इसके बाद मैंने थोड़ा सा बेट किया और आधे घंटे के अंदर ही मेरा order जो है प्लेस हो गया यानि confirm हो गया और यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ मैं यहाँ my orders में चाहता हूँ और यहाँ से आपको दिखा देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे यह नीचे बाला है और यहाँ से मैं इसे आपको दिखा देता हूँ तो दोस्तों यह order होई है यहाँ पे यह confirm हो गया था और need help में मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने चैट भी किया था तो यहाँ पे इन्होंने 24 घंटा बेट करने के लिए बोला था इसके बाद यह confirm हो गया था तो दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आपको थोड़ा बेट करना है और उसके बाद आपका order confirm हो जाएगा या फिर आपका पैसा जो है वह आपस हो जाएगा और य 15 घंटा के अंदर ही यहाँ पे confirm हो गया था और अगर आपका confirm नहीं होता है तो आपका payments जो है refund हो जाएगा और अगर आपका payment भी refund नहीं हो रहा है और order भी pending है तो ऐसे में आप customer chaos से भी बात कर सकते हैं वहाँ से भी आपको solution मिचाएगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो म इतना ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाग